हेलो, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है उत्पीड़न, Coercion, which is defined under section 15। Uh, इससे पहले की uh, जो वीडियो थी उसमें मैंने बताया था आपको कि Free Consent जो है it should not be influenced by coercion, undue influence, fraud, misrepresentation और Mistake. तो उसमें से जो पहला पॉइंट था हमारा कि किस चीज़ से वो इन्फ्लुएंस नहीं होनी चाहिए Free Consent होने के लिए, पहला पॉइंट था हमारा Coercion का, उत्पीड़न का। तो इसके बारे में अंडर सेक्शन 15 कुछ बताया गया है। अंडर सेक्शन 15 का क्या गया, कहा गया है, Coercion is committing or threatening to commit any act forbidden by the Indian Penal Code Act XLV यानी कि 45 ऑफ 1860 और the unlawful detaining or threatening to detain any property to the prejudice of any person whatever with the intention of causing any person to enter into an agreement. एक पक्षकार दूसरे पक्षकार को ठहराव करने के लिए बाध्य करने के उद्देश्य से ऐसा कोई कार्य करता है करना या उसके करने की धमकी देना जो भारतीय दंड विधान के द्वारा जो है वो वर्जित है, अथवा किसी व्यक्ति को क्षति पहुंचाने के लिए किसी संपत्ति को अवैध रूप से रोक लेना अथवा रोकने की धमकी देना भी उत्पीड़न कहलाता है। तो ये क्या कह रही है, डेफिनेशन क्या कह रही है कि जो Coercion है कि ये क्या कह रहा है कि कमिट करना, कमिट का मतलब है काम को कर देना, और थ्रेटनिंग का मतलब थ्रेटनिंग टू कमिट कि मैं ऐसा कर दूंगा, उसकी चीज़ की धमकी देना। आ, तो कोई ऐसा कार्य है जो कि जो है वो किसमें इंडियन पीनल कोड में जो है वो मना किया गया, भारतीय दंड संहिता के अंदर जो है जो एक्ट बना हुआ है उसमें जो है उसके काम के लिए मना किया गया, और कोई भी पर्सन ऐसा काम करता है और वो काम किस लिए कर रहा है ताकि जो है वो दूसरे पर्सन को एग्रीमेंट में एंटर करवा सके, with the intention of causing any other person to enter into contract, कि उसकी इंटेंशन है कि वो दूसरा पर्सन उसके साथ एग्रीमेंट में एंटर हो जाए। और <clears throat> इसमें क्या क्या कह रहा है कि और द अनलॉफुल डिटेनिंग की मतलब किसी की प्रॉपर्टी को अपने पास जो है वो रख लेना, डिटेन कर लेना, और या फिर थ्रेटनिंग टू डिटेन की उसकी प्रॉपर्टी को जो है वो क्षति पहुंचाने के लिए धमकी देने के बारे में या या उसकी प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाना, तो वो सब जो एक्ट हैं वो इंडियन पीनल कोड के अंडर जो है वो मना किए गए हैं। और ऐसा करके अगर किसी की कंसेंट ली गई है तो वो कंसेंट Free Consent नहीं मानी जाती और उसको जो है वो Coercion की कैटेगरी में लिया जाएगा। यानी कि जो है वो किसी को प्रेशराइज करके जो है अगर किसी की कंसेंट ली जाती है then it will be covered under coercion, उत्पीड़न में उसको जो है वो काउंट किया जाएगा कि वो उसके साथ उत्पीड़न हुआ है और उसने डर में, दबाव में, प्रेशर में आकर जो है वो अपनी कंसेंट दी हुई है। तो उसमें क्या है कि उसमें जो है एक्ट जो है जो भी काम है वो इंडियन पीनल कोड में जो है उसके बारे में मना ना किया गया हो, प्रॉपर्टी को जो है वो अनलॉफुल तरीके से डिटेन किया गया है या उसको डिटेन करने की जो है वो उसको नुकसान पहुंचाने की या नुकसान पहुंचाया गया है या नुकसान पहुंचाने के लिए उसको धमकी दी गई है। और ये सब जो काम उसने पर्सन ने किए हैं, एक पर्सन ने, वो इसलिए किए हैं कि ताकि दूसरा पर्सन उसके साथ एग्रीमेंट में एंटर हो जाए, तब उसको हम Coercion की कैटेगरी में काउंट करते हैं।
इसके बाद क्या है कि इसकी Definition जो हमने अभी पढ़ाई आपको, तो उस Definition से कुछ पॉइंट्स निकल के आते हैं। कौन-कौन से पॉइंट्स निकल के आते हैं कि पहली बात आ जाती है कि act forbidden by Indian Penal Code. तो पहली बात क्या है कि वो एक्ट जो है वो इंडियन पीनल कोड से जो है वो क्या होना चाहिए, वर्जित होना चाहिए। उसमें जो है उसके बारे में मना किया गया हो कि आप ऐसा काम जो है वो नहीं कर सकते। दूसरी बात क्या है कि अनलॉफुल डिटेनिंग और threatening to detain the property की जो है या तो उसको प्रॉपर्टी को या उसको नुकसान पहुंचाया गया है या नुकसान पहुंचाने की उसको धमकी दी गई है। और तीसरी बात जो है इसमें क्या है कि to prejudice of any other person whatever, कि उसकी जो है वो इच्छा को बलपूर्वक जो है वो प्रभावित करने का प्रभाव वो प्रभावित करने के लिए जो है उसने ऐसा काम किया है। फॉर एग्जांपल कि जैसे जो है वो किसी एक पर्सन ने जो है वो दूसरे पर्सन को जो है वो उसमें क्या किया कि कह दिया कि मैं तेरे को मार दूंगा, नहीं तो मुझे जो है वो अभी जो है अपना ये पचास हज़ार रुपये वाली बाइक जो है वो पाँच हज़ार रुपये में दे दे। गन पॉइंट रखा, बंदूक उसके ऊपर तान दी कि मेरे को अपना पचास हज़ार का बाइक पाँच हज़ार रुपये में दे दे। अब डर के मारे जो है उसने जो है कहा कि चलो कोई मेरी जान बचेगी तो पचास हज़ार की बाइक, बाइक जो है वो पाँच हज़ार में ले ले। तो उस टाइम पे कहा जाएगा कि जिसने अपनी पचास हज़ार की बाइक पाँच हज़ार में बेची है उस पर्सन की कंसेंट जो है वो Free Consent नहीं है, that is, that consent is obtained by coercion, उत्पीड़न से उसकी कंसेंट ली गई है और वो कंसेंट जो है वो Free Consent नहीं मानी जाएगी, इसीलिए जो है वो कॉन्ट्रैक्ट वैलिड कॉन्ट्रैक्ट नहीं माना जाएगा। और वो बाद में पर्सन अगर चाहे तो उस कॉन्ट्रैक्ट को पूरा करने से भी मना कर सकता है क्योंकि उसकी कंसेंट Free Consent नहीं है। या फिर जैसे हमने कहा कि इसकी प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाने का, कि कहते हैं कि जी अगर आप मुझे अपनी ये जो बाइक है पचास हज़ार वाली पाँच हज़ार में नहीं देते, मैं आपके घर में आग लगा दूंगा, तो आपकी प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचा दूंगा, या आपकी इस बाइक को ही तोड़ दूंगा, या इस बाइक को आग लगा दूंगा, या नुकसान पहुंचा दूंगा। तो उसकी प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाया गया है या नुकसान पहुंचाने की कोशिश की गई है, तब भी जो है वो जो कहा जाएगा कि उसकी कंसेंट जो है वो Free Consent नहीं है, बलपूर्वक उससे जो है वो बात मनवाई जा रही है। तो इसकी कुछ characteristics निकल के आएंगे फिर इसके बाद, पर उससे पहले एक चीज़ और देख लेते हैं कि जो Coercion है it should not necessarily be directed against the contracting party की जरूरी नहीं है कि जो कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टी है उसी को ही नुकसान पहुंचाया जाए। फॉर एग्जाम्पल कि ए जो कहता है कि मैं बी को कहता है कि मैं आपकी वाइफ को जो है वो मार दूंगा अगर आपने जो है मेरे साथ कॉन्ट्रैक्ट में एंट्री नहीं की, तो डायरेक्टली वो ए को नुकसान नहीं पहुंचा रहा है, ए जो है वो बी को नुकसान नहीं पहुंचा रहा है, बट ए जो है बी को कह रहा है कि मैं आपकी वाइफ को मार दूंगा अगर आप मेरे साथ कॉन्ट्रैक्ट में एंटर नहीं होते हैं। तो यानी कि वो ज़रूरी नहीं है कि वो उसी पर्सन को जो है नुकसान पहुंचाने की कोशिश की जाए, उसका जो किसी रिलेटिव है, नियर रिलेटिव है, उसको भी नुकसान पहुंचाया जा रहा है, उसको उसको भी नुकसान पहुंचाने की कोशिश की जा रही है, तब भी हम कहेंगे कि वो जो कंसेंट जो है वो Free Consent नहीं है, it is caused by coercion. बेशक डायरेक्टली जो है वो उस पर्सन को जिसको जिसके साथ हम कॉन्ट्रैक्ट करना चाह रहे हैं उसको जो है डराया धमकाया या मतलब उसको नुकसान नहीं पहुंचाया जा रहा है। और ये जरूरी भी नहीं है कि जो पार्टी में जो पार्टी कॉन्ट्रैक्ट में एंटर होना चाह रही है वही पार्टी जो है थ्रेट कर रही है। फॉर एग्जांपल कि कॉन्ट्रैक्ट में एंटर होना है, बी और सी को एंटर होना है, तो ए ने जो है कोई भी थर्ड पार्टी ए, ए जो है वो बी को धमकाती है कि आप जो है वो सी के साथ कॉन्ट्रैक्ट कर लो, नहीं तो मैं आपको या आपकी प्रॉपर्टी को या आपके किसी रिलेटिव को जो है वो नुकसान पहुंचाने के लिए या उसको मारने के लिए, डराने के लिए धमका देता है, तो उसको भी तब भी हम ये कहेंगे कि जो कंसेंट है वो Free Consent नहीं है। That means coercion should not necessarily proceed from the contracting party की जरूरी नहीं है कि वो कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टी से ही हो, कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टी जो है वो किसी थर्ड पर्सन के थ्रू भी अगर वो आ, किसी अपनी कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टी को जो है वो दूसरी पार्टी को डरा रही है, धमका रही है, तब भी जो है उसको Coercion की कैटेगरी में काउंट किया जाता है। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है हमने कि जरूरी नहीं है कि डायरेक्टली जो कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज हैं वही आपस में एक दूसरे को डराती हैं, धमकाती हैं या उन्हीं को डायरेक्टली नुकसान पहुंचाने की कोशिश की जाती है। तो हो सकता है कि उन दोनों पार्टीज के अलावा कोई तीसरी पार्टी जो है नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रही है उन कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज को, या वो कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज जो है वो आ, किसी दूसरे पर्सन की आ, किसी नियर रिलेटिव को या प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाने के लिए डरा रहे हैं, धमका रहे हैं, तब भी हम उसे Coercion की कैटेगरी में ही काउंट करते हैं। तो characteristics of coercion, there must be a threat और फोर्स, कि उसमें जो है वो बल का प्रयोग किया जाना चाहिए, तभी जो है उसको हम कहेंगे कि वो Coercion का इस्तेमाल किया गया है। तो धमकी दी जानी चाहिए या बल का प्रयोग होना चाहिए। और दूसरी बात, threat must be to commit an act forbidden by law, कि उसमें जो है वो ऐसा कोई काम होना चाहिए जिसको जो है वो कानून में वर्जित किया गया है, कानून में मना किया गया है कि आप ऐसा काम नहीं कर सकते, तब उसको जो है Coercion की कैटेगरी में काउंट किया जाएगा। तीसरी बात, थ्रेट में be unlawfully detain the property of the other, कि हो सकता है उसमें जो है Coercion में ये होना चाहिए कि अवैध रूप से जो है किसी की संपत्ति को रोकना या नुकसान पहुंचाने का काम किया जाना चाहिए। डिटेनिंग और उसको डिटेन करना, नुकसान पहुंचाना या उसको अपने पास रख लेना, वो अनलॉफुली जो है ऐसा कोई काम किया गया तभी Coercion की कैटेगरी में आएगा। The objective is force the other party to enter into contract. तो ये जो काम करने है, उसने डराना है, धमकाना है किसी को, जो है वो कोई ऐसा काम करना है जो इंडियन पिनल कोड में मना किया गया है या किसी की प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाना है, तब भी जो है ये सब काम इसलिए किए गए हैं ताकि जो है वो दूसरी पार्टी कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करे, तब हम कहेंगे कि वो Coercion की कैटेगरी में आएगा। And last one is coercion may move from a stranger and coercion may directed towards a stranger as well. जो भी मैंने आपको पीछे एग्जांपल बताया था कैरेक्टरिस्टिक स्टार्ट करने से पहले कि Coercion जो है वो may move from a stranger, कि अगर ए और बी के बीच में कॉन्ट्रैक्ट होना है तो सी जो है वो बी को धमका रहा है कि आप कॉन्ट्रैक्ट में एंटर हो जाओ ए के साथ, नहीं तो मैं आपको या आपकी वाइफ को या आपके बच्चे को नुकसान पहुंचाऊंगा या उसको मार दूंगा या उसको किडनैप कर लिया जाएगा या जो भी है उसको, या आपकी प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाया जाएगा। तो वो हो गया कि coercion may move from the stranger. Contract A और बी के बीच में होना है बट धमकी जो है वो सी दे रहा है।
And coercion may directed towards a stranger as well, कि उस, किसी स्ट्रेंजर की तरफ भी जो है उसकी डायरेक्शन हो सकती है। फॉर एग्जांपल कॉन्ट्रैक्ट ए और बी के बीच में होना है, बट जो है वो ए बी को कह रहा है कि मैं आपकी वाइफ को या आपके बच्चे को नुकसान पहुंचा दूंगा अगर आप मेरे साथ कॉन्ट्रैक्ट में एंटर नहीं होते। वो डायरेक्टली बी को नुकसान नहीं पहुंचा रहा, बट बी की वाइफ को, बच्चे को, मदर को, फादर को नुकसान पहुंचाने के लिए बोल रहा है, तब जो है इसको हम कहेंगे coercion may be directed towards stranger as well, कि अजनबी के प्रति भी हो सकता है और अजनबी से भी हो सकता है Coercion, तब हम उसको Coercion की कैटेगरी में लेंगे। और अगर कंसेंट जो है वो Coercion से इन्फ्लुएंस्ड है, that is not a free consent, तो उसको हम Free Consent में काउंट नहीं करेंगे। अब मैं आपसे एक जरा सा छोटा सा एग्जांपल पूछना चाहता हूं कि जैसे मान लो किसी पर्सन ने जो है आ, अपनी जो है आत्महत्या की कमिट करने की, सुसाइड कमिट करने की जो है धमकी देता है कोई पर्सन, तो उसको आप Coercion की कैटेगरी में काउंट करेंगे या नहीं करेंगे? अगर कोई पर्सन जो है ये धमकी देता है कि जी अगर मेरा जो है मेरी बात नहीं मानी गई तो मैं आत्महत्या कर लूंगा, तो उसको Coercion की कैटेगरी में काउंट किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, बताएंगे आप? तो मैं बताता हूं आपको कि इसको जो है धमकी को, आत्महत्या की धमकी को भी जो है वो Coercion की कैटेगरी में काउंट किया जाएगा। ये ऐसा एक केस आया था अमीराजू वर्सेस शिशम्मा का चेन्नई में, उसमें भी जो है वो उस एक पर्सन ने जो है वो कहा था कि मैं मैं आत्महत्या कर लूंगा, नहीं तो जो है वो मेरे अकॉर्डिंगली आप काम करो। तो क्या है कि जो दूसरे उसके जो पर्सन था उसने अपने पति पत्नी और बेटे को कहा कि आप ऐसा काम करो नहीं तो फिर जो है मैं आत्महत्या कर लूंगा। तो उसकी वाइफ थी, उसके बेटे ने जैसा आ, उस पर्सन ने कहा वैसा उन्होंने काम कर लिया। फिर कोर्ट ने डिसाइड किया कि इसमें जो है वो धमकी का प्रयोग किया गया है, Coercion का इस्तेमाल किया गया है, और इसलिए जो ये जो उसने कंसेंट ली है अपने वाइफ की और अपने बच्चों की, तो वो कंसेंट जो है वो Free Consent नहीं है, क्योंकि जो है ये आत्महत्या का प्रयत्न जो है वो इंडियन पीनल कोड की धारा 309 के तहत जो है वो एक दंड, दंडनीय अपराध है कि जो आपका आत्महत्या का प्रयत्न है वो दंड विधान यानी कि इंडियन पीनल कोड के अकॉर्डिंगली जो है वो धारा 309 के अकॉर्डिंगली दंडनीय अपराध है, इसलिए जो है वो एक थ्रेट सुसाइड कमिट करने की भी Coercion की कैटेगरी में आती है। ठीक है, तो इसके बाद आ जाता है हमारे पास remedies to the aggrieved party in coercion and consequences of coercion, कि अगर जो है वो किसी पार्टी के साथ, पीड़ित पक्ष के साथ जो है वो Coercion से उसकी कंसेंट ली गई है, दबाव से, प्रेशर से जो है उसकी कंसेंट ली गई है, तो उस पार्टी के पास कौन-कौन से जो है वो ऑप्शंस बच जाते हैं, कौन-कौन से अधिकार उसको मिलते हैं। तो पहला उसके पास जो अधिकार है that is rescission of contract. Rescission of contract का मतलब होता है अनुबंध का विखंडन, यानी कि अनुबंध को समाप्त कर देना, कि जो पीड़ित पक्ष है जिसकी कंसेंट Free Consent नहीं है, जिसको डरा धमका के जो है वो कॉन्ट्रैक्ट में एंटर किया गया है, तो वो चाहे तो जो है उस कॉन्ट्रैक्ट को समाप्त कर सकता है और उसको कॉन्ट्रैक्ट को पूरा करने से मना कर सकता है। That is Rescission of contract. But उस पार्टी का रिसिशन ऑफ Contract का जो अधिकार है वो खत्म हो जाता है अगर उसने जो है aggrieved party ने जो है वो Contract को एक्सेप्ट कर लिया है, जो भी Contract की टर्म्स एंड कंडीशन है उसको एक्सेप्ट कर लेता है, उसके अकॉर्डिंगली काम कर लेता है, या उसमें जो है वो फ़ायदा उठा लेता है, या फिर जो है एक रीजनेबल टाइम में जो है उस Contract को मना करने से, को जो है वो पूरा करने से मना नहीं करता है, तब भी उसको Contract जो है ये माना जाएगा कि उसने जो है अपनी सहमति सही ढंग से दी थी और उसने Contract को पूरा करना चाहा है। तो फिर उसके बाद वो ऑप्शन उसके पास से खत्म हो जाता है अगर उसने जो है समय से जो है वो उस अनुबंध का विखंडन, अब अनुबंध की समाप्ति नहीं की है, ठीक है, या फिर उसने जो है वो उसको Contract को एक्सेप्ट कर लिया है, तब भी जो है उसका वो अधिकार जो है खत्म हो जाता है। तो कई बार या फिर ऐसा है कि जो सामान के बारे में बात की जा रही है उसने सामान का इस्तेमाल कर लिया है या आगे किसी को और आगे बेच दिया है, यूज कर लिया है, तब भी जो है वो उसका ये रिसिशन ऑफ Contract का अधिकार जो है खत्म हो जाता है। एंड दूसरा जो उसके पास अधिकार है रेस्टिट्यूशन का, प्रस्थापन का। रेस्टिट्यूशन और प्रस्थापन में दो चीज़ें आती हैं कि to restore the benefits and to compensate for the losses. तो टू रिस्टोर द बेनिफिट्स की जो भी उसने बेनिफिट्स ऑब्टेन किए हैं वो जो बेनिफिट्स हैं, <coughs> रेस्टिट्यूशन का मतलब होता है प्रस्थापन। प्रस्थापन का मतलब है कि जो जो चीज़ जैसे थी पहले, रेस्टिट्यूशन का मतलब कि जो चीज़ पहले जैसी थी वैसे ही उसी सिचुएशन में ला दी जाए, उसी कंडीशन में ला दी जाए। तो उसी कंडीशन में लाने के लिए क्या है कि या तो किस जिस पर्सन ने aggrieved party है उसने कोई बेनिफिट्स लिए हैं तो वो बेनिफिट्स जो है वापस रिस्टोर किए जाएं, वापस किए जाएं। तो अगर मान लो जो है वो जिससे कंसेंट जो है Free Consent नहीं थी उसका किसी ने फ़ायदा उठा लिया है तो वो फ़ायदे जो है उसको वापस मिलने चाहिए, मतलब वो कोई भी अननेसेसरी बेनिफिट्स नहीं उठा सकता। और दूसरी बात की कंपनसेट फॉर लॉसेस, अगर उसको aggrieved party को कोई नुकसान उठाना पड़ा है तो उस नुकसान के लिए वो कंपनसेशन क्लेम कर सकता है कि जो उसको नुकसान उठाना पड़ा है उसके लिए उसको मुआवजा मिल सकता है। बट अगर दूसरी पार्टी ने कुछ लाभ लाभ प्राप्त कर लिए हैं, दूसरी पार्टी को कुछ फायदा मिल चुका है, तो वो दूसरी पार्टी उसको वो बेनिफिट्स वापस रिटर्न करेगी। तो aggrieved party, पीड़ित पक्ष, जिसके पास ये दो रेमेडीज हैं, या तो वो Contract को खत्म कर दे, या अगर वो ख़त्म नहीं करता है समय से तो फिर उसको वो Contract पूरा भी करना पड़ सकता है कि अगर विद इन रीजनेबल टाइम जो है उसने पूरा नहीं किया है, या जो भी इसमें Contract की टर्म्स कंडीशंस थी, जो सामान था, जो सब्जेक्ट मैटर था, उसका अपने लिए इस्तेमाल कर लिया है, यूज़ कर लिया है, आगे उसको और डिलीवर कर दिया है, या उसकी जो टर्म्स एंड कंडीशन है उसको अफर्म कर लिया है, स्वीकृति दे दी है, तब जो है वो उसका ये अधिकार रिसिशन ऑफ Contract का, अनुबंध का विखंडन या अनुबंध की समाप्ति का अधिकार समाप्त हो जाता है। और दूसरा जो है रेस्टिट्यूशन, रेस्टिट्यूशन का मतलब होता है कि उसको जो है प्रस्थापन की, उसको जो है पुरानी सिचुएशन में लेके आना, जैसे वो Contract से पहले थे। तो उसमें जो अगर कोई बेनिफिट दूसरी पार्टी ने ले लिए हैं तो वो पार्टी जो है aggrieved party को वो बेनिफिट्स वापस करेगी, और अगर aggrieved party को कोई नुकसान उठाना पड़ा है तो नुकसान भी जो है वो दूसरी पार्टी से कवर कर सकती है, रिकवर कर सकती है, उसका मुआवजा ले सकती है। तो यही है आज की वीडियो में Coercion के बारे में। Okay, thank you.